हमारी सारी वीडियो हाई क्वालिटी में देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए ANIMAL COLONY चैनल को और साथ में बेल बटन को दबाना ना भूलें। ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है।
नमस्कार दोस्तों, मैं आज आपको स्वागत करता हूँ ANIMAL COLONY के एक नया फ्रेश वीडियो में। मैं आज आपको doberman pincher डॉग के बारे में बताऊंगा। अगर आपको एक doberman pincher डॉग लेना है तो उसको कैसे पहचानोगे उसके बारे में बताऊंगा। उसको पहचानने का 3-4 तरीका है, मैं उसको डिटेल में आपको बता दूंगा इस टाइप के डॉग के कैसे पहचानना है। उसके बाद उसके फूड के बारे में बताऊंगा कि उसको क्या क्या फूड देना पड़ेगा, कौन कौन सी एज में क्या क्या फूड देना पड़ेगा, इसके फूड बहुत इंपॉर्टेंट होता है। इसके बाद इसके वैक्सीनेशन के बारे में बताऊंगा। उसके बाद इसके हर एक डिटेल, इसका प्राइस, इसका लाइफ स्पैन, इसका एवरेज वेट, एवरीथिंग, इसका पॉपुलैरिटी रैंक, एवरीथिंग मैं इस वीडियो में आपको डिटेल में बता दूंगा। तो बने रहे हमारे साथ एंड तक, ताकि doberman pincher के हर एक डिटेल्स के बारे में आप जान सकें। अगर आप एक प्योर ब्रीड डोबरमैन पपी खरीदना चाहते हैं तो इसको पहचानने का 4-5 तरीका है। डोबरमैन पपी को पहचानने का पहला तरीका है इसका टेल। इसका टेल पतली होती है, लंबी होती है और ऊपर की तरफ पूरी कर्व हो सकती है, लेकिन इसके टेल में ज़्यादा बाल नहीं होता है। आप एक डोबरमैन पपी को खरीदने से पहले ये जरूर चेक कर लेना कि उसका टेल पतली है, लंबी है और ऊपर की तरफ पूरी कर्व है कि नहीं। डोबरमैन पपी को पहचानने का दूसरा तरीका है इसका कोट कलर। डोबरमैन बहुत सारे कोट कलर में पाए जाते हैं, जैसे कि black, black and rust, red in rust, fawn, blue and rust, fawn and rust, ऐसी बहुत सारी कलर में। लेकिन इंडिया में बहुत पाए जाते हैं black and rust and red in rust colour. ये टैन और रस्ट का कलर पपी के फेस में, चेस्ट में, सामने पीछे दोनों पैर में पाए जाते हैं। हाँ, इसके साथ ये देखना ना भूले कि इसके दोनों आंखों के ऊपर रस्ट कलर का दो डॉट होंगे। ये सेम साइज में होंगे, ये डॉट सेम साइज में होंगे, कोई छोटा बड़ा नहीं होंगे। डोबरमैन पपी को पहचानने का तीसरा तरीका है इसका ईयर। इसका ईयर नीचे की तरफ होती है, लेकिन इसका ईयर इसके हेड के साथ चिपके हुए नहीं रहते हैं, थोड़ा ट्रायंगल शेप में होती है और बाहर की तरफ भी होती है। लेकिन इसका ईयर कभी भी पॉइंटेड ईयर नहीं होते हैं। इसके ईयर को काट कर पॉइंटेड ईयर बनाया जाता है ताकि इसको काफी अलर्ट और अट्रैक्टिव लगे। डोबरमैन पपी को पहचानने का फोर्थ तरीका है इसका हेवी बोन। इसका जो बोन होता है, इसका बोन हेवी होना चाहिए। इसका बोन जितना हेवी होंगे ये उतना प्योर ब्रीड होंगे, इसलिए आप खरीदने से पहले को बोन को भी अच्छी तरीके से चेक कर लीजिए। डोबरमैन पपी को पहचानने का फिफ्थ तरीका है इसका चीक्स। इसका चीक्स फ्लैट होती है और इसका चीक्स नीचे की पोर्शन को पूरी तरीके से कवर करती है और इनका पॉइंटेड मजल भी होती है। इसके साथ मैं और भी एक बात बोलना चाहता हूँ कि आप जब एक डोबरमैन पप्पी को खरीदेंगे तब इनका पेपर अच्छी तरीके से देख लेना कि ये डोबरमैन पप्पी KCI registered है कि नहीं। KCI का फुल फॉर्म है केनियल क्लब ऑफ इंडिया। इस पेपर में आप इस पप्पी का फादर, मदर, हर एक डिटेल के बारे में आप जान जाओगे। इसलिए आप जब एक पप्पी खरीदेंगे तो इन पेपर को चेक करना ना भूलें।
Doberman pincher की अगर प्राइस की बात किया जाए तो इसका प्राइस लगभग होता है 10K से, मतलब 10,000 से 18,000 के बीच में होता है। एवरेज प्राइस मैं बता देता हूँ।
अब जब एक पप्पी खरीदेंगे तब आपको बीडर से क्या क्या पूछ लेना चाहिए या क्या क्या जानकारी बीडर से ले लेना चाहिए, इसका लिए मैं एक वीडियो बना के रखा हूँ। ये आप ऊपर आई बटन पे देख सकते हैं या इसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगी, वहाँ से भी आप जाकर देख सकते हैं।
नेक्स्ट हम आते हैं इसके फूड चार्ट में। लेकिन मैं यहाँ पर एक बात बोलना चाहता हूँ कि मैं कोई डॉक्टर या डाइटिशियन नहीं हूँ, लेकिन मैं जो भी आपको फूड चार्ट दूंगा ये 90% केसेस में लगभग सेम रहेगा। लेकिन कुछ कुछ केसेस में ये साबित ना भी हो सकती है, क्योंकि हर एक पपी का जेनेटिकली प्रॉब्लम एक नहीं होता। उसके लिए आपको एक डॉक्टर की सलाह लेना चाहिए और उसका फूड चार्ट भी अलग होता है। अगर आपकी पपी का एज 0 डेज से 20 डेज के अंदर है तो इसको मदर्स मिल्क देना चाहिए। अगर आपको मदर्स मिल्क ना मिले तो आप मिल्क रिप्लेसर भी यूज कर सकते हैं, जैसे कि RC baby milk powder, Lactol, Royal Canin baby milk use कर सकते हैं। ये आपको 20 या 30 ml करके दिन में 4-5 बार पिलाना है। लेकिन यहाँ पर एक बात आपको ध्यान में रखना चाहिए कि यहाँ पर काउ मिल्क या बफेलो मिल्क नहीं देना चाहिए। ये आप यूज करोगे तो आपके पप्पी का लूज मोशन या एलर्जेटिक प्रॉब्लम हो सकती है, जैसे कि इचिंग, हेयर फॉल, ये सब हो सकती है। पप्पी का एज 20 डेज से 3 मंथ के बीच में है तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा पप्पी स्टार्टर फूड। ये आपको दिन में 4 बार देना पड़ेगा और इसके साथ आप बॉइल्ड मैश राइस यूज कर सकते हैं। ये पप्पी स्टार्टर फूड को आप मिल्क रिप्लेसर के साथ भी यूज कर सकते हैं और इसके साथ बॉइल्ड मैश राइस भी मिला के आप पप्पी को दे सकते हैं। हाँ, यहाँ पर एक बात, आपको होममेड फूड रोटी या चपाती नहीं देना है, होममेड फूड आप राइस दे सकते हैं। और ये बॉइल्ड राइस के साथ आप दाल पानी, बॉइल्ड वेजिटेबल आप दे सकते हैं। इससे पप्पी का पूरी तरह की न्यूट्रिशन विटामिन मिलेगा। इसमें आप बॉइल्ड एप्पल का भी यूज कर सकते हैं, लेकिन आपको स्किन और सीड निकाल के देना है।
पप्पी का एज जब 3 महीने से 6 महीने के बीच में होगा तब आपको पप्पी स्टार्टर फूड स्टॉप कर देना है और इस महीने से आपको पप्पी फूड स्टार्ट करना है। Puppy food and puppy starter food अलग सी होती है, एक ना समझे। और ये पप्पी फूड आपको दिन में 3-4 बार पिलाना है। 3 मंथ की एज तक आपकी पप्पी को ड्राई फूड दीजिए, मॉइस्ट फूड मत दीजिए। इससे डॉग का गम की एक्सरसाइज प्रॉपर होती है और ओरल हाइजीन के लिए ये फूड बहुत ही जरूरी होता है। ड्राई फूड में और भी एक एडवांटेज होती है, इसमें कंसंट्रेटेड सोर्स ऑफ एनर्जी होती है, न्यूट्रिशन होती है। ये आपको पैकेट में जो भी लिखा होता है उसके हिसाब से आपको देना पड़ेगा। इसमें आप बॉइल्ड हाफ एग ऐड कर सकते हैं, बॉइल्ड राइस के साथ आप बॉइल्ड वेजिटेबल भी इसमें दे सकते हैं। और इसमें पंपकिन आपको 100 से 150 ग्राम के आसपास देना होगा एक अल्टरनेटिव डे में। इस फूड में आप पनीर भी ऐड कर सकते हैं, लगभग 100 ग्राम के आसपास दे सकते हैं। ये फूड आपको 6 महीने तक देना होगा। लेकिन यहाँ पर एक बात है कि इस एज से पहले आपको चिकन या रेड मीट, किसी तरह की रेड मीट या चिकन आपको नहीं यूज करना है। 6 महीने की एज से 18 महीने के बीच में आपको पपी फूड देना है, दिन में 2 या 3 बार। इस महीने का एज से आपको चिकन ऐड करना है। यहाँ पर आप लीन चिकन भी ऐड कर सकते हैं और रेड मीट भी ऐड कर सकते हैं आप। इस एज से चिकन बहुत ज़रूरी होता है क्योंकि इसको प्रोटीन की ज़रूरत ज़्यादा होती है इस एज से। रेड मीट का क्वांटिटी आप 200 से 400 ग्राम के बीच में रख सकते हैं, लेकिन इसको आपको देना है एक ऑल्टरनेटिव डे में। आप इस फूड में चिकन लीवर भी ऐड कर सकते हैं 100 ग्राम के आसपास, ये आप ऑल्टरनेटिव डे में दे सकते हैं। इस फूड में आप एप्पल भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन आपको बीन और सीड निकाल के देना है। इस फूड में आप बॉइल्ड वेजिटेबल भी ऐड कर सकते हैं, कैरेट, बीन। लेकिन यहाँ पर आपको एक बात ख्याल रखना पड़ेगा कि 18 मंथ की एज से पहले आपको पपी एडल्ट फूड में स्विच ओवर नहीं करना है। अगर आप एडल्ट फूड में स्विच ओवर कर गए तो इसकी बोन और इसकी इम्यूनिटी प्रॉपर बिल्डअप नहीं होगा। आप उसको प्ले वेट करने के लिए नॉर्मल बोन दे सकते हैं, लेकिन यहाँ पर आप कुक बोन या स्मोक बोन नहीं दीजिए। इस फूड के साथ आप उसको प्रॉपर एक्सरसाइज कराइए ताकि वो प्रॉपरली बिल्डअप हो और इसके मसल स्ट्रांग हो। 18 महीने की एज के बाद से आप एडल्ट फूड दीजिए और इसके साथ इस सब की क्वांटिटी थोड़ा थोड़ा बढ़ा लेना। जॉ के एक्सरसाइज के लिए आप उसको नॉर्मल बोल देना, यहाँ पर आपको कोई कुक बोन या स्मोक बोन नहीं देना है।
नेक्स्ट आते हैं इसके वैक्सीनेशन पे। पपी का वैक्सीनेशन बहुत ही बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आप एक पपी खरीदे हैं तो उसका वैक्सीनेशन आपको जरूर कराना होगा। आप जहाँ से पपी खरीदेंगे वहाँ से पपी का डेट ऑफ बर्थ जरूर पता कर लेना, क्योंकि उसी डेट ऑफ बर्थ को नज़र रखते हुए ये वैक्सीनेशन का प्रोसीड्योर स्टार्ट होगा।
नॉर्मल केसेस में वैक्सीनेशन स्टार्ट होते हैं 6 वीक्स के बाद।
लेकिन यहाँ पर मैं एक बात बोलना चाहता हूँ कि अगर पपी को मदर्स मिल्क ना मिले तो उसको
28 डेज के बाद
एक DHP वाला वैक्सीनेशन जरूर देना। 6 वीक्स यानी 42 डेज के बाद आप DHPPI वाला वैक्सीनेशन जरूर देना। इस डेज से 1-2 दिन आगे पीछे हो सकती है, लेकिन ज़्यादा नहीं करना।
इस दिन से अगला 20 डेज के बाद दूसरा वाला वैक्सीनेशन आपको देना पड़ेगा। ये वाला वैक्सीनेशन पहले वाला वैक्सीनेशन का बूस्टर होता है।
अगर मान लिया जाए आप 45 डेज में पहला वाला वैक्सीनेशन दिया है तो नेक्स्ट आपको 65 डेज में दूसरा वाला वैक्सीनेशन देना पड़ेगा। ठीक उसी तरह आपको फिर 20 डेज के बाद आपको एंटी रेबीज वाला तीसरे वाला वैक्सीनेशन आपको ज़रूर देना होगा। उससे भी 20 डेज के बाद फिर DHPP वाला वैक्सीनेशन आपको देना पड़ेगा। उससे 20 डेज के बाद आपको फिर DHPP वाला का बूस्टर वर्जन आपको देना पड़ेगा। इससे 20 डेज के बाद आपको फिर से एंटी रेबीज वाला का बूस्टर वर्जन आपको देना पड़ेगा। यानी आपको 150 डेज के अंदर 6 वैक्सीनेशन को देना पड़ेगा। इसका एक जिस्ट किया जाए तो ऐसे होगा, फर्स्ट 45 डेज में आपको DHPP वाला वैक्सीनेशन, नेक्स्ट आपको 65 डेज में DHPP वाला का बूस्टर वर्जन, नेक्स्ट आपको 85 डेज में एंटी रेबीज वाला वैक्सीनेशन देना पड़ेगा, नेक्स्ट 105 दिन में आपको देना पड़ेगा DHPP वाला का वैक्सीनेशन, फिर 125 डेज में आपको देना पड़ेगा DHPP वाला का बूस्टर वर्जन, नेक्स्ट आपको 145 डेज में देना पड़ेगा एंटी रेबीज वाला वैक्सीनेशन। ये 6 वैक्सीनेशन आपको 155 डेज के अंदर देना पड़ेगा।
इससे आपका डॉग एक साल तक सुरक्षित रहेंगे। अगले साल से आपको सिर्फ 2 टीका लगाना होगा, एक एंटी रेबीज वाला और एक
DHPP वाला का बूस्टर वर्जन। ये आपको लगाना पड़ेगा लास्ट एंटी रेबीज का डेट से 1 साल बाद। DHPP वाला का भी सेम प्रोसीड्योर, उसका लास्ट डेट से 1 साल बाद। यहाँ पर मैं एक इम्पोर्टेंट चीज़ बता देता हूँ कि DHPP वाला इंजेक्शन कभी नॉर्मल टेम्परेचर में मत रखिए, इसको हमेशा आइस बैग में या फ्रिज में रखिए, क्योंकि इसका टेम्परेचर अगर 8 डिग्री से ज़्यादा हो जाए तो ये कुछ काम नहीं करेगा, ये डेड हो जाएगा। नेक्स्ट आते हैं इसके प्राइस पे। इसका प्राइस स्टार्ट होता है 300 रुपीज़ से और आप ऊपर जब जाओगे ये डिपेंड करता है कंपनी के ऊपर।
नेक्स्ट डोबरमैन के बारे में बताया जाए तो डोबरमैन का ओरिजिन है जर्मनी से और इसको ब्रीड किया है कार्ल्स डोबरमैन ने। डोबरमैन एक एनर्जेटिक, फ्रेंडली, लवेबल और गार्ड डॉग है। डोबरमैन डॉग का ब्रीड 6 अलग अलग डॉग ब्रीड्स का मिक्सचर है। डोबरमैन की लाइफ स्पैन के बारे में बात किया जाए तो इसका लाइफ स्पैन है 10 से 15 साल। इसके अगर वेट के बारे में बात किया जाए तो इसका एवरेज वेट होता है मेल का 40 से 45 kg तक। इसका फीमेल का एवरेज वेट होता है 30 से 35 kg तक। इसके हाइट के बारे में बात किया जाए तो इसका एवरेज मेल का हाइट होता है 62 से 75 तक और फीमेल की हाइट के बारे में बात किया जाए तो फीमेल का हाइट 60 से 70 सेंटीमीटर के बीच में होता है। डोबरमैन बहुत ही एक अच्छे गार्ड डॉग होता है। ये स्ट्रेंजर के लिए खतरा हो सकता है, लेकिन अपने ओनर के लिए ये बहुत ही लॉयल, फ्रेंडली, लवेबल डॉग होता है। KCI की रजिस्टर के अनुसार इनका पॉपुलैरिटी रैंक है 15। ये एक नेचुरल गार्ड डॉग के साथ साथ ये एक बहुत ही इंटेलिजेंट डॉग ब्रीड भी है। ये अपनी ओनर के लिए बहुत ही लॉयल होता है और स्ट्रेंजर के लिए बहुत ही एग्रेसिव होता है। डोबरमैन नेचुरली एक गार्ड डॉग है। इसको सोशलाइज और ट्रेनिंग की बहुत जरूरत होता है। अगर इसको ठीक से ट्रेनिंग ना दिया जाए तो ये अपने ओनर के लिए भी खतरा बन सकता है और इसको पर डे बहुत एक्सरसाइज की जरूरत होता है। इसलिए आप डोबरमैन पपी लेने से पहले ये सब चीज़ ध्यान में रखें।
तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। अगर आपको एनिमल वर्ल्ड के साथ जुड़ी हुई कोई भी जानकारी चाहिए तो प्लीज़ नीचे कमेंट कीजिए। अगर ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। तो दोस्तों आज हम चलते हैं, फिर मिलेंगे एक नया वीडियो में एक नया टॉपिक के साथ।